हरियाणा विधानसभा चुनाव में करारी हार के बाद कांग्रेस ने ईवीएम पर सवाल उठाए हैं। पार्टी ने चुनाव आयोग से राज्य के 20 विधानसभा क्षेत्रों में दोबारा मतगणना की मांग की है। आयोग को लिखे पत्र में ईवीएम से छेड़छाड़ का आरोप लगाते हुए हस्तक्षेप की मांग की गई है। इस पर भाजपा सांसद धर्मवीर सिंह ने कहा कि हारने के बाद सभी एक दूसरे पर आरोप लगाते हैं। भाजपा सांसद ने मीडिया से बातचीत में कहा कि हारने के बाद सब एक दूसरे पर आरोप लगाते हैं। जब कोई जीतता है तो कहता है मैं अपने दम पर जीता हूँ। हारने के बाद वे कहने लगते हैं कि ईवीएम ने उन्हें हरा दिया। मल्लिकार्जुन खड़गे द्वारा भाजपा को आतंकवादी कहे जाने पर भाजपा सांसद धर्मवीर सिंह ने कहा कि हमारे गांव में एक कहावत है कि एक निश्चित उम्र के बाद आदमी बूढ़ा हो जाता है। मुझे लगता है कि बुढ़ापा उन पर हावी हो गया, इसलिए अब वह बकवास कर रहे हैं। वहीं मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा था कि जब तक पीएम मोदी चुनाव हार नहीं जाते मैं मरूंगा नहीं। इस पर भाजपा नेता ने कहा कि भगवान उन्हें लंबी उम्र दे, जब तक वह जिंदा रहेंगे नरेंद्र मोदी देश के पीएम बने रहेंगे। इसी के साथ राज्यसभा सांसद कपिल सिब्बल ने ईवीएम के दुरुपयोग की बात कही और कहा कि हर चुनाव में ऐसा होता है। उन्होंने पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा कि मैं शुरू से ही यह कहता आ रहा हूं कि ईवीएम का दुरुपयोग हमेशा से ही होता है, चाहे वह लोकसभा का चुनाव हो या विधानसभा का, हर चुनाव में ईवीएम का दुरुपयोग होता रहा है। ज्ञात हो कि हाल ही में संपन्न हुए हरियाणा विधानसभा चुनाव के दौरान कांग्रेस ने ईवीएम के दुरुपयोग का मुद्दा उठाया था। सत्ता विरोधी लहर के बावजूद भारतीय जनता पार्टी की शानदार जीत के बाद कांग्रेस ने ईवीएम को लेकर चुनाव आयोग में शिकायत की है। कांग्रेस का आरोप है कि वोट की काउंटिंग होने के बावजूद आंकड़े देरी से सार्वजनिक किए गए, जिसे लेकर हर तरह के गंभीर सवाल खड़े होते हैं।